नमस्कार बच्चों, now finally Q and A की इस वीडियो सीरीज में हम लोग हैं तीसरे चैप्टर के ऊपर from our book First Flight. Now इस फर्स्ट फ्लाइट चैप्टर में दो कहानियां हैं। पहली कहानी है the titular story. Titular मतलब जो टाइटल है इस पूरी किताब का, वही टाइटल की स्टोरी है हमारी पहली कहानी, his first flight, about a youngling, एक छोटे से पक्षी के बारे में जो किस तरीके से उड़ना सीखता है, जहां पे उसे पूरी फैमिली उसे मोटिवेट करती है। दूसरी कहानी जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही मिस्टीरियस सी है, जहां पे हम लोग एक ब्लैक एरोप्लेन के बारे में जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से एक स्टॉर्मी नाइट में हमारा जो मेन प्रोटैगनिस्ट है, एक पायलट जो है, वो पेरिस से इंग्लैंड ट्रैवल कर रहा होता है, पर हैरान परेशान हक्का बक्का रह जाता है क्योंकि स्टॉर्म्स आ जाते हैं, और किस तरीके से उसको ये ब्लैक एरोप्लेन हेल्प करता है, जो कि जैसे ही हमारा प्रोटैगनिस्ट, हमारा हीरो लैंड करता है इंग्लैंड में, वो ब्लैक एरोप्लेन कहीं दिखता ही नहीं है, ना ही उसको और ना ही रडार पे। तो ये जनरल मैंने आपको छोटा सा ओवरव्यू दे दिया है। एक्चुअल पूरी समरी के लिए you know what to do, पुराने वीडियो पे जाना है। Let us begin with the Q and A for the first story of chapter number three, his first flight. Question number one, why was the young seagull afraid to fly? Do you think all young birds are afraid to make their first flight, or are some birds more timid than others? Now, अगर मेरे को गेस करना है तो मैं ये गेस करूंगा कि ये वाला जो वर्ड है, this is the most troublesome, most alien word for us. Timid मतलब डरा हुआ, खतरे में, ऐसे लगता है खतरा है उसको, डरा हुआ सा है, फियरफुल होता है। तो टिमिड का मतलब होता है जो वीक और फियरफुल है, फुल ऑफ फियर, ठीक है। इसका मीनिंग हमने समझ लिया इस वर्ड का, टिमिड। अब क्वेश्चन को समझेंगे हम लोग। क्वेश्चन क्या पूछा है? Why was the young seagull afraid to fly? Seagull एक किस्म का बर्ड होता है, उसको डर क्यों लग रहा था उड़ने से? Do you think all the young birds are afraid to make their first flight? तो अब आपसे पूछा गया है एक ओपिनियन, तो सेकेंड हाफ में तुम्हारा ओपिनियन पूछा गया है। फर्स्ट हाफ में हमें जो चैप्टर में हमने पढ़ा है उससे आंसर मिलेगा। सेकेंड हाफ में जो चैप्टर पढ़ने के बाद हमें समझ में आया है, जिसके बेसिस पे अपना एक ओपिनियन बनाएंगे, वो सेकेंड हाफ का आंसर होगा, ठीक है। यहां पे जाना जरूरी है। कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो फैक्ट ड्रिवन होते हैं, कुछ कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो ओपिनियन ड्रिवन होते हैं। यहाँ पे हमें मिक्सचर मिला है उन दोनों टाइप के क्वेश्चंस का। दूसरे हाफ में पूछा गया है कि सारे छोटे जो बर्ड्स होते हैं सबको डर लगता है, या फिर कुछ बर्ड्स ज्यादा डरपोक होते हैं compare to the others. Question हमें समझ में आ गया, इसलिए बार बार बोल रहा हूँ दस से पंद्रह सेकंड क्वेश्चन पे ध्यान दे के पढ़िए। Many a time it happens कि हमें क्वेश्चन को लगता है कि हाँ हमने पढ़ लिया, हमें आता है, पूरा आंसर लिख देते हैं, और बाद में समझ में आता है कि ओ तेरी, मैंने गलत समझा था, ऐसा नहीं होना चाहिए। Answer, since it was the young seagull's first flight, he was afraid to fly.
Simple सा आंसर है, पहली उड़ान थी सीगल की, इसलिए उसे डर लगा। Since it was the young seagull's first flight. First flight book का नाम याद रखना आसान है, कीवर्ड भी है। He was afraid to fly. Yes, I think all young birds are afraid before they take their first flight since they are doing it for the first time and it must be challenging for them. बहुत सिंपल सी बात है, कॉमन सेंस बेस्ड क्वेश्चन है कि हाँ भैया मुझे लगता है कि जितने भी यंग बर्ड्स होते हैं ना, अफ्रेड होते होंगे before they take their first flight. Remember, first flight में फर्स्ट वर्ड को लिखना जरूरी है। फर्स्ट मतलब पहली उड़ान, इसके ऊपर हमें फोकस करना है। क्यों जरूरी है? क्योंकि कोई भी नई चीज करते हैं, because anything that we do, anyone does for the first time, it can be a little intimidating, it can be a little fear inducing. इसीलिए common sense wise it must be challenging for them. Answer खत्म। Question number two, the sight of the food maddened him. What does this suggest? What compelled the young seagull to finally fly? अब इस क्वेश्चन में भी एक ऐसा वर्ड आ गया जो शायद हमें डिफिकल्ट लगे। कंपेल्ड का मतलब होता है what compelled the young seagull to finally fly. Compelled का मतलब होता है what finally motivated the young seagull to fly, what actually pushed him to finally fly. और इस वाले क्वेश्चन का आंसर जो है हमें ऑलरेडी मिल चुका है। Maddened, the sight of the food maddened him. तो भूख इतनी लग रही थी कि फाइनली बोला कि भैया अगर मैं अब नहीं कूदा उड़ने के लिए तो मैं तो भूख से मर जाऊंगा, गिरने से तो बाद में मरूंगा। आंसर पे आते हैं अंग्रेजी में fancy fancy. The young seagull was reluctant to overcome his fear of flying. His family was stubborn about giving him the flight lesson. So, after continuous rounds of motivation, when he did not take off, his mother used his hunger as bait. ये अभी हमारा आधा आंसर हुआ है। The young seagull was reluctant to fly, उसको फ्लाई करना पसंद नहीं था। रिलक्टेंट मतलब he was not willing to do so, to because he was unable to overcome his fear of flying. His family was stubborn about giving him. तो कुछ समय बाद अगर कहानी याद होगी तो उसके परिवार जो होता है वो जिद्दी हो जाता है। स्टबर्न मतलब जिद्दी हो जाता है, नहीं उड़ना मत उड़, तेरे भाई लोग सब अपना खाना ढूंढ रहे हैं, तू कैसे खाएगा। तो ये वाले चीज़ को उन्होंने यूज़ किया और अगले वाले अंग्रेजी के फैंसी सेंटेंस में ये लिखा है, so after continuous rounds of motivation, because the family members try to motivate him but it did not work. When he did not take off, still he was not taking off, still the motivation was falling short for to make him take off. His mother, keyword keyword keyword, his mother used his hunger, तो उसकी जो भूख थी, used as bait. Bait मतलब चारे की तरह यूज किया गया। फिर क्या हुआ? He was extremely hungry and when he saw his mother tearing a piece of fish, mummy सामने बैठी हुई है थोड़ी सी दूर, ये ऐसे ऐसे फिश खा रही है, आहा, पूरे चस्के लेके, he cried and asked her to share it with him. Mummy दे दो थोड़ा खाना दे दो, कर रहा है। But instead of addressing the cries, क्योंकि मम्मी तो जिद्दी है, she took a piece of food in her beak and stopped midway. ऐसे बेट को यही बोलते हैं, ऐसे उड़ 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 गए, खाएगा, उड़ेगा तो खाएगा, ऐसे करके चिढ़ा रही थी। And stopped midway while flying towards the young seagull. और बीच में रुक गई क्योंकि other half, the rest of the distance, the mother wanted that the seagull should cover the rest of the distance all by himself, taking his first flight. Not able to resist the pangs of hunger. तो जो भूख की वजह से जो दर्द हो रहा था, pangs का मतलब है पेट में कभी कभी बहुत दर्द होने लगता है जब बहुत खाली पेट रहता है, तो pangs of hunger हमारा वैसा एक फ्रेज है जिसको हम यूज कर सकते हैं ऐसे का ऐसा। Pangs of hunger मतलब the pain that you feel in your stomach when you are extremely hungry. He rushed at the food and plunged towards it. Plunged मतलब कूद जाना, डाइव करना, and took his first flight. So अब हमें समझ में आता है इस क्वेश्चन को डील करने का तरीका। The sight of the food maddened him. मैंने आपको बोला था कि क्वेश्चन में ही आंसर छुपा हुआ है। The sight of the food maddened him. तो यहीं से पता चलता है कि किस तरीके से मम्मा ने उनकी, हमारा सीगल की मम्मी ने उसके खाने की जो भूख थी उसको यूज किया to motivate him. Finally that was the last straw. बोला कि अब मैं कूदूंगा तो मरूंगा, नहीं कूदूंगा तो भूख से मरूंगा। तो क्या किया जाए, ट्राई करके मरते हैं। तो ट्राई करके मरा नहीं वो, he took his first flight. तो answer is complete. The question had the answer. Attentive रहने का। Now question number three, they were beckoning to him, calling shrilly. Why did the seagull's father and mother threaten him and cajole him to fly? Again, question में कुछ ऐसे words जो कि शायद हमारे लिए difficult हो सकते हैं। यही words हमें vocabulary के marks भी देंगे अगर हमने इन्हीं words को use कर लिया अपने answer में, जो कि बहुत obvious सी बात है। Beckoning to him, beckoning मतलब बहुत ज्यादा एनर्जी के साथ किसी को बुलाना। Beckon is the root word, B E C K O N is the root word. किसी को बुलाना बहुत एनर्जी के साथ, उसे बोलते हैं बेकनिंग। तो क्यों बुला रहे थे बहुत एनर्जी के साथ? कॉलिंग श्रिल्ली, श्रिल मतलब एक हाई पिच साउंड, एक हाई पिच साउंड को श्रिल बोलते हैं। श्रिल्ली यहां पे बोला गया है। तो क्यों ऐसे चिल्ला चिल्ला के बुला रहे थे? ये क्वेश्चन का, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का हमें मीनिंग समझ में आया, क्वेश्चन के फर्स्ट हाफ का मीनिंग समझ में आ गया। Why did the seagull's father and mother threaten? Threaten मतलब धमकाया, and cajole him to fly. Cajole मतलब वहां पे उसे मोटिवेट करना, किसी को रिक्वेस्ट करना, मोटिवेट करना, मतलब हर तरीके से मनाने की कोशिश करना कि भाई कर ले कर ले कर ले। तो कजोल का मतलब होता है to try and motivate someone to do something. Cajole, cajole is the word, pronunciation है कजोल। वीडियो के साथ ही बोलो, दिमाग में बैठना शुरू हो जाएगा। याद रखना, मेरे बोलने से तुम्हें कोई भी नया वर्ड याद नहीं होगा, तुम्हारे खुद के बोलने से तुम्हें कोई नया वर्ड याद होगा, और उस वर्ड को अपने बनाए हुए सेंटेंस में यूज करने से वर्ड याद होगा। So you have to remember, vocabulary बढ़ाने का तरीका यही होता है कि कोई नया वर्ड आया, उसका मीनिंग समझो, उसके सिनोनिम्स एंटोनिम्स थोड़े से खोजो निकालो, उसका पार्ट ऑफ स्पीच समझो, और उस नए वर्ड को अपने एक बनाए हुए सेंटेंस में यूज करो, अपने बनाए हुए सेंटेंस में। Now coming to the answer. <clears throat> The young seagull was about to attempt his first flight and was filled with anticipation and anxiety. Words already use करना शुरू कर दिया। Anticipation मतलब किसी future की चीज़ के बारे में सोच के हमें excitement होती है ना, या फिर डर लगता है। In either of the case, इस केस में डर लग रहा है, तो anticipation मतलब waiting for something that you actually want to do, that is in the near future. तो anticipation is one word and anxiety बताता है कि fear भी involved is anticipation में। He saw his family flying in the sky and enjoying themselves. तो देख भी रहा है, यहाँ पे स्टोरी को याद रखना जरूरी हो जाता है कि आकाश में उसके परिवार को उड़ते हुए देखता है, मम्मी पापा भाई बहन सब उड़ रहे हैं, सिर्फ वो नहीं उड़ पा रहा। तो it's a very important aspect और ये इमेजरी क्रिएट कर रहा है, आपके आंसर को डेप्थ दे रहा है। तो आंसर की जो क्रिएटिव राइटिंग वाली क्वालिटी है वो यहीं से आती है, क्योंकि यहाँ पे इमेजरी को यूज किया गया है सिर्फ एक लाइन के अंदर। His parents were teaching the younger ones to fly and were motivating and mocking him for not being able to. अब यहाँ पे mocking word use किया मतलब चिढ़ा रहे थे, पर यहाँ पे हमें ये याद रखना पड़ेगा कि उसके पेरेंट्स उसे मॉक क्यों कर रहे थे, क्योंकि अच्छे तरीके से सब यूज कर लिए थे। पर कभी कभी ऐसा होता है ना कि अच्छे तरीके से पेरेंट्स कोशिश करते हैं बच्चों को समझाने की, पर बच्चा समझता नहीं है, तो गलत तरीके से समझाना पड़ेगा। आपको तो पता ही होगा, क्योंकि मेरे को तो डेफिनेटली पता है ये वाली बात। Now for not being able to fly, इसलिए मॉक कर रहे थे कि यार अच्छे से नहीं तो टेढ़ी उंगली से घी निकल जाएगा, टेढ़ी उंगली से वो उड़ना तो सीख जाएगा। They also threatened to leave him on the ledge. Ledge मतलब एकदम एज पे, तो मतलब अगर ये एक बहुत बड़ी पहाड़ी है तो ये वाला जो पोर्शन है इसे लेज बोलते हैं, एकदम कोने पे। And feed him no food. याद है पिछला क्वेश्चन, मैडनिंग हंगर वाला क्वेश्चन, वही वाली चीज यहां पे फिर से रिपीट हो रही है। If he does not try, they wanted him to get over his fear and learn to fly and enjoy his blessing as a bird. ठीक है, वो they wanted him to get over his fear. The chapter का एक थीम, इस पूरे चैप्टर में एक जो थीम बार बार आ रही है, ओवरकमिंग फियर, माउंटेन ड्यू, डर के आगे जीत है। किसी भी तरीके से तुम्हें याद रखना है याद रखो, but overcoming fear is one of the crucial themes of this chapter. और बहुत खूबसूरत तरीके से यहाँ पे एक और लाइन यूज करी है, learn to fly and enjoy this blessing as a bird. तो ये एड एडेड बोनस है basically, as a bird blessing को एंजॉय करना। It's also a survival skill and hence was important to learn. Survival skill is another set of important word जो कि इस क्वेश्चन के आंसर में आना चाहिए। So now we have the complete answer. They were beckoning to him, calling him shrilly. Why did the seagull's father and mother threaten him and cajole him to fly? So they were calling and beckoning to him shrilly because they wanted him to fly and overcome his fear of flying. And the youngster, the young seagull, was waiting to attempt his first flight with anticipation and a little bit of anxiety. Anxiety ka matlab fear of what is about to come in the future. He saw his family flying in the sky is an imagery that has been used in this pura answer, जो कि help करेगा हमें creative aspect देने का इस answer को। Then we will talk about how his parents were Trying to threaten him या cajole him, in general trying to motivate him to take his first flight. We will talk about the hunger pangs. They also threaten to leave him on the ledge and feed him. Ledge का हमें मतलब पता है, at the edge of some high place. And we talk and wrap this answer up. They wanted him to get over his fear, and we talk about the motivation in general, and we wrap this answer up with what? वही सारी चीज़ें एक कंडेंस फॉर्म में और कुछ कीवर्ड्स को यूज करते हुए his blessings as a bird को काउंट करने की कोशिश करेंगे और उसके बाद सर्वाइवल स्किल की बात कर दी, and the answer is done and dusted. और इसी के साथ हमारा थर्ड चैप्टर की जो पहली स्टोरी थी his first flight, उसकी q and a हम लोगों ने यहाँ पर आप कर दिए। These were the important questions, और जितने भी बाकी सारे क्वेश्चंस आएंगे वो सारे इन्हीं क्वेश्चंस आएंगे ना। और रिमेंबर, मैं बार बार आपको कह रहा हूँ, रोट लर्निंग से दूर होना है और किसी भी चैप्टर के मेन थीम को समझना है। उन चैप्टर की मेन थीम्स को समझने के लिए, उनके कैरेक्टर्स के इंटरप्ले को समझने के लिए हमने ऑलरेडी वीडियोज़ बनाए हुए हैं जो कि आपने देख लिए होंगे। नहीं देखे होंगे तो प्लीज़ चैप्टर समरी वाले वीडियोज़ को रेफर करना, क्योंकि आप कितने भी क्वेश्चंस कर लो आपको धीरे धीरे समझ में आ जाएगा। There is a pattern, वही थीम के आसपास क्वेश्चन पूछेगा। क्यों? क्योंकि यार कोई भी चैप्टर की बेसिक थीम्स तो वही होती है ना, तो थीम को पढ़ना या समझना ज़्यादा आसान है कि उस चैप्टर से रिलेटेड पचास हज़ार क्वेश्चंस जो हमारे सामने आएंगे उनको, क्योंकि उन क्वेश्चंस को पढ़ना और रटना does not make sense, but एक चैप्टर की थीम को समझ लेना is much more easier in the long run. क्यों? क्योंकि बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, सबकी पढ़ाई करनी है, तो एटलीस्ट अंग्रेजी की पढ़ाई थोड़ी आसान तो बना लें। तो मिलते हैं अगले वाले वीडियो में इसी चैप्टर की दूसरी कहानी से डील करने के लिए, जिसका नाम है The Black Aeroplane. See you in the next video. Bye bye.